हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है एक बार फिर से topper phoenix यूट्यूब चैनल में। दोस्तों आज हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं यूपी jail warder और फायरमैन एग्जाम को लेकर। जैसा कि दोस्तों हमने आप सभी को बताया था कि आपकी जो एक सीट पर कंपटीशन है इस वैकेंसी को लेकर वो है दोस्तों पचपन अभ्यर्थियों का, ठीक है। हमने आपको भी डिटेल के साथ अच्छे से समझाया था और दोस्तों हमने आपको कट ऑफ दिखाई थी और उसी कट ऑफ में ये बातें बताई थी, पूरा एनालाइज किया था और हमने आपसे बोला था कि जितनी कट ऑफ हमने बताई है वही कट ऑफ रहेगी और जितने हमने आपको तथ्य बताए थे वो सभी दोस्तों आज मैं आपको विद प्रूफ दिखाने वाला हूँ, ठीक है। तो बिल्कुल टेंशन फ्री हो जाइए दोस्तों। और हाँ दोस्तों, आप सभी को बता दूं दोस्तों, jail warder और फायरमैन का जो रिजल्ट है वो दोस्तों जनवरी के अंतिम सप्ताह तक जारी कर दिया जाएगा और दोस्तों फरवरी के पहले या दूसरे सप्ताह से आपकी रनिंग शुरू हो जाएगी। तो मतलब आप सभी के पास ज़्यादा समय नहीं है, तो आज ये वीडियो देखकर अच्छे से कुछ बातों को समझ लीजिए और आपको जो कट ऑफ बताऊंगा इसमें वो कट ऑफ दोस्तों आज अच्छे से समझ लीजिए। अगर उस कट ऑफ में आपके नंबर हैं तो बेफिक्र होकर आज से ही दोस्तों रनिंग शुरू कर दो, वरना फिर ऐसा होगा कि आपका सिलेक्शन हो जाएगा रिजल्ट में लेकिन रनिंग में बाहर हो जाओगे। तो ये सब जानकारियां दोस्तों आप सभी को मैं डिटेल के साथ देने वाला हूं। वीडियो को लास्ट तक वॉच करिएगा दोस्तों, एक एक सेकंड वीडियो का आप सभी के लिए मोस्ट इंपोर्टेंट है। अगर पसंद आई वीडियो को तो दोस्तों वीडियो लाइक और शेयर जरूर कर देना और साथ ही दोस्तों topper phoenix यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर दबा लेना, क्योंकि दोस्तों हम jail warder फायरमैन से संबंधित सभी जानकारी आप सभी को अच्छे से प्रोवाइड करवाते रहेंगे। तो चलिए दोस्तों बिना किसी देरी के वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों ये है आर्टिकल जो मैंने आप सभी को आज सुबह ही वीडियो बना के अच्छे से डिटेल के साथ प्रोवाइड करवा दिया है, ठीक है। ये अमर उजाला का आर्टिकल था, इसमें लिखा हुआ था कि jail warder और फायरमैन का जो एग्जाम है उसका जो रिजल्ट आएगा वो दोस्तों जनवरी के अंत तक आ जाएगा, फरवरी के सेकंड सप्ताह तक आपकी रनिंग करवा ली जाएगी, ठीक है। ये जानकारियाँ इसमें दी गई थी। ये दोस्तों 21 दिसंबर 2020 छः बज के इकतीस मिनट का था जो अपडेट हुई थी और हमने तुरंत दोस्तों आपको डिटेल के साथ प्रोवाइड करवा दी, ठीक है। तो इसमें जो चीज़ें हैं वो आप सभी को मैं बता दूं दोस्तों, इसमें ये कहा है कि ये जो वैकेंसी है jail warder और फायरमैन, इसमें अब तक काफ़ी विलंब हो गया है चार साल का, ठीक है। तो अब इस वैकेंसी को ज़्यादा लेट नहीं करेंगे, जनवरी के अंतिम सप्ताह तक आपका रिजल्ट जारी कर दिया जाएगा और फरवरी के पहले सप्ताह से या फरवरी के दूसरे सप्ताह से आपकी रनिंग शुरू करवा दी जाएगी, ठीक है। इसमें जो है जो परीक्षा दी है अभ्यर्थियों ने वो तीन लाख के समथिंग अभ्यर्थियों ने परीक्षा दी है, ठीक है। यहाँ पर आप सभी को दिख रहा होगा तीन लाख ने के समथिंग, लगभग तीन लाख ने परीक्षा दी है। अब दोस्तों अच्छे से इसे समझ लीजिए, ये आर्टिकल मैंने आपको क्या बताया था, मैंने क्या बताया था दोस्तों, एग्जाम देने वाले अभ्यर्थियों की संख्या बावन से पचपन परसेंट है, जो लगभग दो लाख सत्तानवे हजार के समथिंग बैठ रही है, ठीक है। इन्होंने भी बोल दिया कि लगभग तीन लाख और हमने भी बोला था कि लगभग दो लाख सत्तानवे हजार के समथिंग ये अभ्यर्थी हैं जिन्होंने परीक्षा दी है, ठीक है। अब हमने क्या बताया था कि एक सीट पर जो आपका कंपटीशन है वो है दोस्तों सिर्फ पचपन अभ्यर्थियों का, ठीक है। लगभग पचपन अभ्यर्थियों का एक सीट पर कंपटीशन है। ये जानकारी मैंने आपको डिटेल के साथ प्रोवाइड करवाई थी।
अब दोस्तों आप सभी को पता चल गया होगा, जनवरी में रिजल्ट आके फरवरी में आपकी रनिंग शुरू करवा दी जाएगी। मतलब दोस्तों एक महीना आपके पास है, एक महीने में अगर आप रनिंग शुरू कर दो, अगर कर सकते हो अच्छी रनिंग तो कर लीजिए, वरना दोस्तों रनिंग इतनी तेज़ी से करवाई जाएगी मतलब समय नहीं दिया जाएगा, ठीक है। और दूसरी बात, बात करते हैं कट ऑफ की। तो दोस्तों कट ऑफ की टेंशन बिल्कुल फ्री कर दीजिए। जितने नंबर मैं आपको बता रहा हूँ आपके इतने नंबर हैं कट ऑफ में, तो दोस्तों बिल्कुल आप तैयारी को शुरू कर दीजिए, ज़्यादा समय आपको मिलने वाला नहीं है। क्या कट ऑफ है दोस्तों, मैंने आपको एक बार पहले ही बता दी है, एक बार इसमें भी डिटेल के साथ बताने वाला हूं। यहाँ पर देखिए, अगर आप जनरल से बिलोंग करते हैं तो दोस्तों अगर आपके 80 से चौरासी क्वेश्चन सही हैं, ठीक है, अगर जनरल से हो 80 से चौरासी क्वेश्चन सही हैं तो आपका सिलेक्शन हंड्रेड वन परसेंट पक्का है, ठीक है, टेंशन फ्री हो जाइए। और दोस्तों नॉर्मलाइजेशन की क्या प्रक्रिया है उसे मैं अच्छे से नेक्स्ट वीडियो में आप सभी को डिटेल के साथ प्रोवाइड करवाऊंगा। यहां पर दोस्तों आप सभी को थंबनेल दिख रहा होगा, ये नॉर्मलाइजेशन की वीडियो दोस्तों हमने बिल्कुल अच्छे से डिटेल के साथ बनाकर तैयार कर ली है, ठीक है। तो यहाँ पर दोस्तों देखिए, अगर आप ओबीसी से हैं तो अगर आपके क्वेश्चन अठहत्तर से अस्सी क्वेश्चन सही हैं, ठीक है, मतलब निगेटिव मार्किंग को घटाकर इतने क्वेश्चन आपके सही हैं तो आपका सिलेक्शन कोई रोकने वाला नहीं है। ये बात अच्छे से समझ लो, आज नहीं तो कल आप सभी को रनिंग तो करनी पड़ेगी। जब उसमें आपका रिजल्ट में नाम आएगा तब आप रनिंग करने के लिए जाओगे और बाद में आपको अफसोस होगा कि हमें तो उम्मीद ही नहीं थी कि हमारा सिलेक्शन हो जाएगा, इस वजह से हमने रनिंग नहीं की और रनिंग में हम बाहर हो गए। तो याद रखना, आज जितनी कट ऑफ बता रहा हूँ दोस्तों, इससे ज़्यादा आपकी कट ऑफ नहीं जाएगी। अभी तैयारी में लग जाओ और सुबह सुबह जाके रनिंग शुरू कर दो, ठीक है। सत्तर से बहत्तर क्वेश्चन अगर आपके एससी कैटेगरी के हैं तो बिल्कुल टेंशन फ्री हो जाइए, इतने क्वेश्चनों पे आपका सिलेक्शन कोई रोकने वाला नहीं है, ठीक है। अगर आप एसटी से हैं तो दोस्तों इकसठ से पैंसठ क्वेश्चन आपके सिलेक्शन के लिए हंड्रेड वन परसेंट बिल्कुल सही है। इकसठ से पैंसठ क्वेश्चन अगर आपके हैं और आप एसटी से हैं तो कोई सिलेक्शन रोकने वाला आपका बिल्कुल भी नहीं है, ठीक है। और दोस्तों बात करते हैं कि गर्ल्स की, तो दोस्तों देखिए जो गर्ल्स हैं, गर्ल्स की क्या है कि इनकी जो दोस्तों वैकेंसी है वो है काफ़ी कम, ठीक है। तो यहाँ पर दोस्तों जो भी बातें सामने आ रही हैं वो लगभग पिछहत्तर से अस्सी क्वेश्चन सभी गर्ल्स के हैं, मतलब हम ओवरऑल सबकी बात कर रहे हैं। पिछहत्तर से अस्सी क्वेश्चन अगर आपके कट फटकर सब कुछ इतने हैं तो बेफिक्र रहिए, आपका सिलेक्शन हो जाएगा, ठीक है। गर्ल्स रनिंग में बहुत ज़्यादा बाहर होती हैं, इसलिए रनिंग को अच्छे से मजबूत अभी से कर लो और अभी से लगाने शुरू कर दो। अगर रनिंग की बात करें तो रनिंग कितनी करनी होगी दोस्तों, आप सभी को बता दें कि मेल जितने भी हैं पच्चीस मिनट में अड़तालीस सौ मीटर और दोस्तों इन्हें जो फीमेल हैं इन्हें दोस्तों चौबीस सौ मीटर करनी है चौदह मिनट में, ठीक है। तो आप सभी बिल्कुल टेंशन फ्री हो जाइए, यहाँ से कोई भी जानकारी आएगी आप सभी को डिटेल के साथ प्रोवाइड करवा दिया जाएगा। इतने मार्क्स आपके हैं तो तैयारी में अब इससे लग जाइए, आपको ज़्यादा समय बिल्कुल भी नहीं दिया जाएगा, ठीक है। नॉर्मलाइजेशन की टेंशन बिल्कुल फ्री कर दीजिए। नॉर्मलाइजेशन पर एक वीडियो बिल्कुल सेपरेट आने वाली है, अच्छे से आपको बताएंगे। और यहाँ पर दोस्तों आपको बता दें बारह नंबर से तीस नंबर तक आपका नॉर्मलाइजेशन हुआ है, ठीक है। जो कैंडिडेट्स हैं उन्हें बारह से तीस नंबर तक नॉर्मलाइजेशन में मिलेंगे। तो आप बिल्कुल टेंशन फ्री हो जाइए, चारों शिफ्ट का अच्छे से एनालाइज करेंगे, पूरी जानकारी डिटेल के साथ आपको अच्छे से बताएंगे। अगर दोस्तों आप सभी को हम पर भरोसा है तो अभी दोस्तों वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कर दें और topper phoenix यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर दबा लें, जिससे दोस्तों आने वाली सभी वीडियो की नोटिफिकेशन आप सभी को मिलती रहे। तो चलिए दोस्तों, मिलेंगे आपसे एक नई वीडियो में एक नई जानकारी के साथ। Thanks for watching, bye bye. यहाँ पर दोस्तों आप सभी को दिख रहा होगा अमर उजाला ऐप का जो दोस्तों स्क्रीनशॉट लिया हुआ है। यहाँ पर आपको पूरी डिटेल के साथ पहले सभी जानकारियाँ देंगे, ठीक है। अमर उजाला का न्यूज़पेपर है लखनऊ का, ठीक है। यहाँ पर आप सभी को पहले इस पूरी जानकारी को अच्छे से समझ लो। इक्कीस दिसंबर मंडे यानी कल का दोस्तों ये अपडेट है, ठीक है। कितने बजे का है तो यहाँ पर दोस्तों दिख रहा होगा छः बज के इकतीस मिनट शाम के, तो ये उस समय की अपडेट है। अब यहाँ पर क्या लिखा हुआ है दोस्तों, वीडियो को पहले देख लो, ये मत सोचना कि अभी जाके वहाँ पर चेक कर लो, पहले इस वीडियो को अच्छे से देखो फिर इसे जाके चेक कर लेना, ठीक है। यहाँ पर दोस्तों पहले देखिए, यूपी jail warder फायरमैन व घुड़सवार भर्ती का परिणाम जनवरी के अंत तक, समझ गए अब आप, जनवरी के अंत तक आपका परिणाम आ जाएगा। पूरा आर्टिकल दोस्तों हमने स्क्रीनशॉट लिया है, अब यहाँ पर अच्छे से इसे समझ लीजिए, ठीक है। देखिए दोस्तों यहाँ पर देखिए, चार साल से अटकी jail warder फायरमैन और घुड़सवार पुलिस भर्ती का परिणाम जनवरी के अंत तक आ जाएगा। इसके ठीक बाद दौड़ कराई जाएगी। आप सभी को पता है दोस्तों, जैसे आपका रिजल्ट आता है उसके बाद में आपकी डीबी पीएचडी होता है, ठीक है। तो आपके डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन होने के बाद वहाँ पर जो भी लंबाई, चेस्ट, जो भी चीज़ें हैं दोस्तों वो सब नपेंगी और उसके बाद में आपकी रनिंग होगी, ठीक है। और फिर उसके बाद में अंतिम परिणाम घोषित कर दिया जाएगा, ठीक है। यहाँ पर देखिए, उत्तर प्रदेश पुलिस भर्ती एवं प्रोन्नति बोर्ड के अध्यक्ष राजकुमार विश्वकर्मा ने बताया कि भर्ती बोर्ड का लक्ष्य है कि जनवरी में परिणाम घोषित कर फरवरी के पहले या दूसरे सप्ताह में दौड़ करा दी जाए। समझ गए ना अब आप, जनवरी में आपका रिजल्ट आएगा जनवरी लास्ट तक, और फरवरी के पहले और दूसरे सप्ताह में आपकी रनिंग शुरू हो जाएगी।